असेंबली में 22 दफ़ा आए थे, यानी 18 दफ़ा और चार मरतबा आ नहीं पाए। ये शुरुआत है। हाईकोर्ट ने बताया था कि सेंट्रल एजेंसी भी पकड़ सकते हैं और स्टेट एजेंसी भी। तो जीत तो है, जीते हैं स्टेट एजेंसी। तो ये लोग वहाँ चाय पी रहे थे, क्या कर रहे थे? रोज़ाना सैकड़ों पुलिस वहाँ जाते मरकज़ के, कुछ नहीं कर पाए। एक स्टेट में अगर सत्तर साल नहीं निमट पाए तो पूरे हिंदुस्तान को निमटने में कैसे तो लगेगा? जितने लोग वहाँ बाईस, पच्चीस साल से समझ रहे सत्तर साल की उम्र है, ऐसे दस प्रजन्मों को आना पड़ेगा, नहीं निपटेगा। मैं खुद as a minister as a Jamiat का प्रेसिडेंट कहना चाहता हूँ, ये शुरू कीजिए गुजरात से और बिल्कुल वहाँ व्हाइट पेपर निकालिए कि गुजरात में कितना देसी है और कितना परदेसी है। तो ये तो असल में हिंदुस्तान की बदनसीबी है, ऐसे लोगों के हाथ हिंदुस्तान आया है। ये मज़हब वाला चलता नहीं है। कोई कारोबारी थोक माल बेचता है तो रिटेलर मुसलमान है, कोई रिटेलर अगर मुसलमान है तो थोक बेचने वाले हिंदू डॉक्टर कोई सोचता है मरीज़ हिंदुस्तान हिंदू है मुसलमान है, टीचर सोचता है, किसी दुकानदार आपके आलम बाजार में सोचेगा कि हमारा कस्टमर मुसलमान है हिंदू है। ये ये आ, सिक्का जो है ये चलने वाला सिक्का नहीं है। असल में मरकज़ी हुकूमत दलदल में फंसी हुई है। वो अपने दाग को धुलने के लिए बंगाल में वार कर रहे हैं। रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया हर हफ्ते में हिंदुस्तान का कर्जा कितना है, किस मामला में हिंदुस्तान कर्ज अरे कर्जा लिए हुए है इंटरनेशनल तौर पर, लोगों को इसमें जानकारी नहीं है। मुल्क के सरमाया बिक रहा है, पेट्रोल पंप है, ट्रेन है, रेल है और भी ये सरमाया मुल्क के लिए गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का सरमाया, लेकिन वो बेचने पर आमादा हो चुके हैं। इसको लेकर कभी ना बयान देते हैं, लोगों को बताते हैं। तो ये मुल्क के लिए बहुत परेशान कुन बात है।
एक तरफ संदेश खाली का मामला तो उठा रही बीजेपी सरकार।
इस एक मिनट एक मिनट इसके अलावा मुल्क मसलन इस वक्त डेढ़ सौ करोड़ के करीब हम लोग बाशिंदे हैं मुल्क के, हर बाशिंदे पर कर्जा है। दिल्ली हुकूमत से पूछिए हम लोग कितने कर्जादार हैं, हमारे ज़िम्मा आपके ज़िम्मा, तो पता चलेगा फाइनेंशियल बैकग्राउंड कहाँ वो लोग खड़े हैं। और मोदी जी हिंदुस्तान का टॉपर यानी प्राइम मिनिस्टर, बहुत ऊंची कुर्सी है, वो पैसेंजर ट्रेन की तरह बंगाल में आना जाना शुरू किया है। इससे पता चलता है कि हिंदुस्तान गुज़श्ता असेंबली में 22 दफ़ा आए थे, यानी 18 दफ़ा और चार मरतबा आ नहीं पाए। ये शुरुआत है। मुझे जहाँ तक लगता है।
बीजेपी को सीट नहीं मिलेगी। पब्लिक वर्क में वो लोग बहुत पीछे हैं। और अभी पंचायत इलेक्शन में चौदह पंद्रह चौदह से पंद्रह परसेंट वोट उनको कम मिला है। तो ये बंगाल के पूरे अजला के एक डेटा है।
सामने में दो हज़ार चौबीस चुनाव है संदेश खाली को बीजेपी सरकार एक बड़ा मुद्दा बना रही है और शाहजहां के अरेस्ट को स्क्रिप्टेड अरेस्ट भी कहा जाता है।
मैं बता रहा हूँ, देखिए, ठीक है तो इसमें वो तो सेंट्रल एजेंसी ने क्यों गिरफ़्तार नहीं कर पाए? इसका जवाब कौन देंगे? हाईकोर्ट ने बताया था कि सेंट्रल एजेंसी भी पकड़ सकते हैं और स्टेट एजेंसी भी। तो जीत तो जीते हैं स्टेट एजेंसी। तो ये लोग वहाँ चाय पी रहे थे, क्या कर रहे थे? रोज़ाना तो सैकड़ों पुलिस वहाँ जाते मरकज़ के, कुछ नहीं कर पाए। और आपके घर में कोई एक बीमार हुआ तो इसका माना है कि पूरा घर बार सब खराब हो गया। संदेश खाली में एक इशू हुआ है, ये ऐसा इशू तो रोज़ाना वहाँ होता है। लोगों के गला दबा दिया जाता है, लोगों को इनकाउंटर करके ख़त्म किया जाता है, वो सब नहीं बताते। यहाँ चूँकि पोजीशन बहुत साफ है, कोई अगर कुछ करेंगे तो उन्हीं को भरना पड़ेगा।
सामने चुनाव आ रहा फिर से बीजेपी के देखा जा रहा है कि सीए और एनआरसी को लेकर के आगे बढ़ रही है। क्या कहेंगे इसको लेकर?
अगर उनमें समझदारी होती, आसाम में सत्तर साल में निमट नहीं पाए, एक आसाम, और हिंदुस्तान में डेढ़ सौ करोड़ लोग हैं, और पूरे हिंदुस्तान उत्तर दक्षिण ये जो पब्लिक है, एक स्टेट में अगर सत्तर साल नहीं निमट पाए तो पूरे हिंदुस्तान को निमटने में कैसे तो लगेगा। जितने लोग वहाँ बाईस पच्चीस साल से समझ रहे सत्तर साल की उम्र है, ऐसे दस प्रजन्मों को आना पड़ेगा, ये नहीं निपटेगा। मैं खुद as a minister, as a Jamiat का प्रेसिडेंट कहना चाहता हूँ, ये शुरू कीजिए गुजरात से, और बिल्कुल वहाँ व्हाइट पेपर निकालिए कि गुजरात में कितना देसी और कितना परदेसी है, पता चलेगा आपकी ताकत कितनी है। यूपी में शुरू कीजिए, जहाँ उनकी राज है, बंगाल में कुछ होगा नहीं। कोई एक ईंट फेंकेगा तो उसके जवाब में पत्थर खाना पड़ेगा।
आपको क्या लगता है 2024 चुनाव में जो इंडिया अलायंस बनी थी तो एनडीए पे भारी पड़ पाएगी?
देखिए, अंदाज़ा है कि इस वक्त मैं अगर बताऊं, अभी नहीं बताना चाहता, इलेक्शन का वो ये है स्ट्रेटेजी है, लोग बेजार हैं बीजेपी से, आपस में उनका अनबन शुरू हो चुका है। आरएसएस में, बीजेपी में रूलिंग है और जो पार्टी वाले हैं, इसलिए इन लोगों में खुद निमटने में उनके लिए बहुत परेशानी। प्राइम मिनिस्टर को हर चीज़ के जवाब देना पड़ रहा है।
कहीं ना कहीं लोग बेरोजगारी, महँगाई को भूल करके धर्म के नाम पे वोट दे देते हैं, इसको लेकर
ये तो ये तो असल में हिंदुस्तान की बदनसीबी है, ऐसे लोगों के हाथ हिंदुस्तान आया है। ये मजहब वाला चलता नहीं है। कोई कारोबारी थोक माल बेचता है तो रिटेलर मुसलमान है, कोई रिटेलर अगर मुसलमान है तो थोक बेचने वाले हिंदू है। डॉक्टर कोई सोचता है मरीज हिंदुस्तान हिंदू है मुसलमान है, टीचर सोचता है, किसी दुकानदार आपके आलम बाजार में सोचेगा कि हमारा कस्टमर मुसलमान है हिंदू है। ये ये आ, सिक्का जो है ये चलने वाला सिक्का नहीं है।
एक हाल ही में एक ट्रांसपोर्ट एजेंसी के मालिक का ऑडियो वायरल हुआ जिसमें यह कहता सुना जा रहा है कि जय श्री राम बोलने वालों के साथ ही हम कारोबार करेंगे, अदरवाइज कारोबार नहीं।
ये ये कारोबार नहीं करना चाहते। कारोबार करने वाले तो आपको पैर चूमेंगे, वो लक्की बताते हैं। पैसा फेंक कर दुकान में जाता है, उसका पूजने के लिए तैयार है, हमारा पैसा वहीं से आएगा, कारोबार चौपट हो जाएगा। हम मुसलमानों में यानी ज़्यादा आदमी तो कारोबारी है नहीं, मेहनत करके कमाते हैं, बड़े बड़े कारोबारी की दुकान ठप पड़ जाएगी।